नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां हम आपको मौसम का ताज़ा हाल बतलाने वाले हैं। राजधानी patna समेत Bihar के कई जिलों में बारिश को लेकर Alert जारी किया गया है। आपको हमने कुछ दिन पहले ही बताया था कि मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि 16 से 19 सितंबर तक Bihar के अलग-अलग जिलों में बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं मौसम विभाग ने आज जानकारी दी है कि Bihar के कुछ जिलों में बारिश के साथ वज्रपात होने की भी आशंका है। क्या कुछ मौसम को लेकर ताज़ा अपडेट जारी किया गया है मौसम विभाग की तरफ से, आने वाले दिनों में मौसम का क्या हाल रहने वाला है और आज Bihar के किन किन राज्यों में मौसम बदलने वाला है, ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। अंत तक हमारे साथ बने रहें। भारतीय मौसम विज्ञान केंद्र आईएमडी ने बताया है कि पिछले 24 घंटे के दौरान देश के कई हिस्सों में बारिश दर्ज की गई है। आईएमडी ने बताया है कि मध्य प्रदेश के बरघाट में 14 सेमी और ओडिशा के देवगांव में 19 सेमी बारिश हुई है। इसके अलावा उन्हें कई जगहों के लिए चेतावनी जाहिर की है। आपको बताते चलें कि Bihar में मानसून कमजोर पड़ चुका है, जिसके प्रभाव से अब बारिश देखने को मिल रहा है। हालांकि मौसम विभाग ने अगले 5 से 7 दिनों तक patna सहित कई जिलों में छिटपुट वर्षा की संभावना जताई है। बीते दिन राजधानी patna का अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं अगर हम बात करेंगे यूपी की, तो उत्तर प्रदेश में भी 18 सितंबर तक बारिश हो सकती है। हालांकि कानपुर, लखनऊ सहित कई जिलों में शुक्रवार की सुबह उमस भरी गर्मी देखने को मिली है। इसके अलावा कुछ जिलों में सुबह से बादल छाए रहे हैं। मौसम विभाग ने अगले 3 से 4 दिनों तक हल्की बारिश की संभावना जताई है। जहां एक तरफ Bihar के अलग-अलग राज्यों में मौसम को लेकर आईएमडी की तरफ से जानकारी दी गई है, जहां एक तरफ अगर हम राजधानी patna की बात करें तो राजधानी patna को लेकर आईएमडी की तरफ से जो जानकारी निकलकर सामने आई है उसमें बताया गया है कि आने वाले 5 से 7 दिनों में मौसम जो है बदलता हुआ लोगों को नजर आएगा। अभी फिलहाल लोगों को उमस भरी गर्मी से सामना करना पड़ रहा है, जहां एक तरफ लोग बारिश का इंतजार कर रहे हैं, सुहावने मौसम की राह देख रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मौसम विभाग की तरफ से भी ये जानकारी दी गई है कि आने वाले चार से पाँच दिनों में मौसम एक बार फिर से अपना रुख बदलेगा, लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिल सकती है। आपको बताते चलें कि मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी पिछले कुछ दिन पहले ही दी गई थी। मौसम विभाग ने ये जानकारी देते हुए कहा था कि अभी मौसम जो है वो फिलहाल इस तरीके से ही बना रहेगा, लोगों को गर्मी थोड़ी झेलनी पड़ सकती है। Bihar के कुछ इलाकों में छिटपुट बारिश देखने को मिल सकती है, लेकिन अधिकतर जिलों को लेकर मौसम विभाग ने यही कहा था कि 16 से 19 सितंबर तक बारिश के साथ वज्रपात भी देखने को मिल सकता है। राजधानी patna की बात करें तो राजधानी patna का तापमान कल 35 डिग्री सेल्सियस रहा। अब वहीं आने वाले दिनों में क्या कुछ मौसम को लेकर जानकारी दी जाएगी, Bihar के अलग-अलग जिलों में क्या कुछ मौसम को लेकर अपडेट किया जाएगा, हम आपको ऐसे ही वीडियो के जरिए बताते रहेंगे। फिलहाल के लिए मौसम में इतना ही। तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहें News4Nation।